हेलो दोस्तो मैं हूँ डॉक्टर वसीम खान और पिछले तीन लेक्चर से हम इसलाम में विरासत के क्या कानून है और किसी परसन की प्रॉपर्टी इसलामी तरीके से किस तरीके से उसके वारिसों में तक्सीम होगी हम डिसकस कर रहे हैं आज का जो टॉपिक में हम डिसकस करने वाले हैं कि अगर किसी मेल की डेथ हो जाती है मुसलिम मेल है मुसलिम मर्द की डेथ हो जाती है और वो अपने पीछे अपनी वाइफ को और अपने बच्चों को छोड़ता है तो उसके वाइफ में यानि उसकी बीवी में और उसके बच हो जाती है और उसने उसके पीछे अपनी वाइफ छोड़ा है इसकी बीवी है शोहर की डेत हो गई बीवी है उसके पीछे और उसकी बेटियां आए तो इन में प्रॉपर्टी कैसी जाएगी मतलब एक आदमी की प्रॉपर्टी उसके वाइफ में और उसके बच्चीयों में उसके बेटीयों में किस तरीके से distribute होगी example के जरी हम समझेंगे देखिए कि ये जो शोहर है जिसकी date हो गए ये जो आदमी है जिसकी date हो चुकी है और इसने अपने पीछे property छोड़ा है example के तोर पे हम देख रहे हैं कि उसने 100 रुपय की property अपने पीछे छोड़ा है और 100 रुपय की property के साथ साथ उसने अपनी दो बीवियों को भी पीछे छोड़ा है मतलब उसकी दो बीविया थी वो दोनु बीविया हयात है वो दोनु बीविया alive है जिन्दा है और साती साथ उसके चार लड़कियां है समझ रहे हो? साती साथ उसके चार लड़कियां है मतलब सव रूपी की प्रॉपर्टी छोड़ा है पीछे दो बीवियां और चार बेटियां है उसकी अब कैसी प्रॉपर्टी डिस्ट्रिब्यूट होगी तो क्या होगा कि हमने देखा कि wife अगर है मरने वाला husband है उसकी wife है और wife के साथ साथ वो मरने वाले के बेटे या बेटियां है तो situation में wife का share होता है one eighth मतलब आठवा हिस्सा अब 100 रुपे का 8 रुपे का हिस्सा होता है 12 रुपे 50 पे से अब अगर एक wife है तो एक wife को 12 रुपे 50 पे से मिल जाएगा और एक से ज्यादा wife है तो वो ही 12 रुपे 50 पे से वो दोनों में equally distribute हो जाएगा तो यहाँ पर दो wife है तो 12 रुपे 50 पे से दोनों wife में equally distribute होंगा हम कह सकते हैं 6 रुपे 25 पे से रूपय 25 पैसे दोनों BVU में equally distribute होगा तो हमने ये share दे दिये उनको अब क्या होगा कि हमने ये भी देखा था कि अगर एक डॉटर है तो अगर सन नहीं है यानि बेटा बेटी सिर्फ बेटियां है बेटा नहीं है उस situation में अगर एक बेटी है तो एक बेटी को 50% share मिलेगा मतल दो तिहाई हिस्सा कि जैसा कि हम यहां दिख रहे हैं कितना दो तिहाई मतलब सव रूपय का दो तिहाई अगर हमने देखे तो वो होता है चिससट रूपय चिससट पैसे है क्योंकि यहां पर चार बेटी आए तो वो चिससट रूपय चिससट पैसे चारो बेटियों में ब हर बेटी को share मिलेगा equally तो यहां पर 12.50 पैसे हमने wife को दे दिया और 66.66 पैसे में से हमने इन daughters को 16.66 पैसे 16.66 पैसे हर daughter का share उनको मिल चुका है तो हम अगर यहां पर देखें तो 12.50 पैसे को अगर हम plus किये 66.66 पैसे तो यह total amount होता है 89.16 पैसे मतलब 79.16 अब 79.16 को अगर हमने 100 में से minus किया तो 20.84 पैसे बसते हैं तो वो 20.84 पैसे क्या हो जाएगा residue हो जाएगा समझ रहे हो residue हो जाएगा और अगर जो मरने वाला परसन है अब यह 20.84 पैसे बच गया अब यह बचे वाला पैसा किसको जाएगा अगर मरने वाले का भाई है एक भाई है तो 20 रुपे 84 पैसे बाई को मिल जाएगा एक से जादे भाई है दो भाई है तो 20 रुपे 84 पैसे और एक बहन को देंगे इस तरीके से distribute होंगा अगर भाई नहीं है तो भाई के बच्चे है के देखे जाएंगे या for example चाचा है के देखा जाएगा अगर for example father नहीं है तो father's brother है के देखे जाएंगे तो इस तरीके से जो बच्चे वाला property है वो इन लोगों को जाएंगी जो यह है वाइफ को डाटर को तो इतना ही शेर मिलेगा जो आप इस इमेज में देख रहे हैं तो यह था कि अगर मरने वाला अगर मेल है और अपनी वाइफ को और बेटियों को पीछे छोड़ता है तो इस तरीके से प्रॉपर्टी डिस्ट्रिब्यूट होगी उमीद करता हूँ कि यह पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा और अगर समझ में आया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को इस लेक्चर को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाईए शेर कीजिए ताके लोग इसलामिक लॉफ इनहेरिटन्स इसलाम के विरासती कानून से लोग रुवाश्ना हो सके लोगों को यह पता चल सके थैंक यू, थैंक यू वरिमिच